नमस्कार, BattleOfBengal में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। BJP ने Trinamool Congress को ईंट का जवाब पत्थर से दिया है। पहले Trinamool Congress BJP पर हमलावर रही ये कहकर कि Bengal को अपनी बेटी चाहिए। अब BJP ने नौ महिला नेताओं के साथ एक पोस्टर जारी किया है और ये कह दिया है कि Bengal को बुआ नहीं बल्कि बेटी चाहिए। इसके साथ साथ Bengal सरकार में मंत्री फिरहाद हकीम ने मस्जिद में भड़काऊ नारे लगवाए हैं। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief DrManishKumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, जिस तरीके से फिरहाद हकीम ने नारेबाजी करवाई है मस्जिद के अंदर, ये क्या दर्शाता है?
देखिए, एक तो बहुत ही जघन्य अपराध है और जहां हमें खबर मिल रही है कि इलेक्शन कमीशन के पास भारतीय जनता पार्टी की एक टीम जो है, प्रतिनिधिमंडल, वो वहां पे गई है, दो तीन मुद्दों को उठाया है, जिसमें से फिरहाद हकीम की इस अपील के ऊपर भी बातचीत हुई है।
जी।
साथ ही साथ चुनाव की घोषणा के बाद ही Bengal के अंदर में जो हिंसा का दौर शुरू हुआ है, जिस तरीके से पूरे इसको कह सकते हैं जो गोदाम था जहां पे BJP के सारे रथ जो प्रचार प्रसार के लिए जो गाड़ियां तैयार हो रही थी, वहां जाकर के तोड़-फोड़ तृणमूल के जो गुंडों ने की है, ये सारी शिकायतें इलेक्शन कमीशन के सामने दी गई हैं। लेकिन सवाल फिरहाद हकीम का है। ये एक वरिष्ठ मंत्री हैं MamataBanerjee के कैबिनेट के, और MamataBanerjee से काफी क्लोज माने जा रहे उस तरह के मुस्लिम लीडर हैं फिरहाद हकीम। और ये जो वीडियो उनका वायरल हुआ है वो दरअसल जुमे की नमाज की है, मतलब फ्राइडे डेढ़ बजे दो बजे जो जुमे की नमाज होती है उस वक्त की है।
जी।
तो जुमे की नमाज के बाद जो मौलवी जो वहाँ होता है वो पॉलिटिकल भाषण भी देता है कि क्या करना है नहीं करना है, देश दुनिया की खबरों के ऊपर अपना वो तबसीरा भी करता है, वो एनालाइज भी करता है और लोगों के दिमाग को पोल्यूट भी करता है। ये काम हर मस्जिद में होता है। अब यहाँ पे एक मंत्री पहुंचते हैं, मंत्री वैसे भी बाध्य हैं किस चीज के लिए, तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ है, आप धर्म के नाम पे वोट नहीं मांग सकते, इसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है।
जी।
और आप वहां जाकर के क्या कह रहे हैं कि MamataBanerjee को वोट देना, BJP आ जाएगी तो गुजरात बन जाएगा, दिल्ली बन जाएगा। MamataBanerjee तुम लोगों के लिए यहां पे जितने इमाम हैं उनकी सैलरी भी बढ़ाएगी। ये तमाम तरह का प्रलोभन दिया जा रहा है। और उसके बाद जब वो बोल रहा होता है तो पीछे से मौलाना साहब कहते हैं कि आमीन बोलो।
मतलब आप देखिए कितने ब्रेजन तरीके से Trinamool Congress मुस्लिम वोट के लिए देश के कानून को ताक पर रख दी है। इस तरीके से आप मस्जिदों के अंदर घुस के आपके नेता, आपके मंत्री वोटों की अपील करेंगे, मुसलमानों को बरगलाने की कोशिश करेंगे, और ये सब तब हो रहा है जब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ है। तो इलेक्शन कमीशन को, वहां के अधिकारियों को, इस मंत्री को जो है के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। ये इस तरह से नहीं हो सकता। आपने 10 साल में तो बंगाल के हिंदुओं को बाकायदा आपने जो कह सकते हैं कि डर के माहौल में आपने डाल दिया। दुर्गा पूजा हो, सरस्वती पूजा हो, इवन जो नॉर्मल जिंदगी वहां लोग जो जीते हैं उनमें हिंदुओं में एक डर और खौफ का माहौल है। और उसके बाद जब चुनाव आता है आप इस तरह की हिमाकत करेंगे, मतलब इस देश के अंदर में कोई कानून बंगाल में नहीं चलता क्या? आप इस तरह की अपील करेंगे, आप अनाउंसमेंट करना चालू कर देंगे? ये तो गैर जिम्मेदाराना है भी, और यह भी बताता है कि Trinamool Congress की जो राजनीति है वो किस तरह से गर्त में चली गई है।
डॉक्टर साहब, जिस तरीके से BJP नौ महिला नेताओं के साथ पोस्टर लेके आई है और MamataBanerjee को उन्होंने बुआ बताया है, तो क्या ये समझ लिया जाए वाकई कि MamataBanerjee अब बंगाल की बेटी नहीं रही है बल्कि बुआ बन गई है?
देखिए, ये तो राजनीतिक जो खेल, जो उठा पटक जो है, ये जिसको कहते हैं बंगाल में खेला होवे, तो खेला हो रहा है, ये ये खेल चल रहा है, क्योंकि ये प्रशांत किशोर की पुरानी स्ट्रेटजी है। चाहे यूपी हो, बिहार हो, जहां कहीं भी अमित शाह मोदी जाते हैं किसी भी दूसरे राज्य में प्रचार प्रसार करने के लिए, तो आप पहले तो उनको कहते हैं आउटसाइडर, ये पिकनिक मनाने आए हैं तो ये आउटसाइडर है। तो ये कैंपेन टीएमसी का फेल हो रहा था। जब ये फेल होने लगा तो टीएमसी एक पोस्टर लेकर के आई जिसमें MamataBanerjee के पीछे से वो तस्वीर ली गई और वहां उसका एक थीम बनाया कि बंगाल को तो बंगाल की ही मैं चाहिए, बंगाल की ही बेटी चाहिए बंगाल को। अरे भाई, बंगाल की ही बेटी होगी, बंगाल का ही बेटा होगा। आप इस तरह के कैंपेन को चला करके आप क्या साबित करना चाह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी आउटसाइडर है, ये बाहर के लोग आए हैं, बाहर के लोग यहां पे आकर के राजनीति कर रहे हैं। तो इसका जवाब तो देना लाजमी था। तो भारतीय जनता पार्टी ने कहा तुमने एक बेटी को आगे किया, ये लो नौ, नौ महिलाओं की तस्वीर के साथ उन्होंने कह दिया कि वो बेटी नहीं है, वो बुआ है।
ये बेटियां हैं दरअसल। तो आप इससे दो बातें आप कह रहे हैं, एक तो वो प्रोपेगेंडा इनसाइडर आउटसाइडर का, भारतीय जनता पार्टी को एक आउटसाइडर, आउटसाइडर पार्टी बना, बताने की जो कवायद थी उसको तो झटका लगा ही, जवाब भी मिल गया प्रॉपर। और दूसरा, आपने बुआ और बेटी का जो एक डिस्कोर्स आप लेकर के आए, तो इसका मतलब यह है कि पुरानी जनरेशन की हो गई MamataBanerjee, अब नया, नई सोच, नई विचार, नए लोग, नया खून, युवाओं की पार्टी वर्सेस बुआ की पार्टी। तो अब आपको तो इस तरह के, जब आप ये कहेंगे भाई आउटसाइडर, आप कहेंगे कि भाई ये सब जो है पिकनिक मनाने आते हैं, तो इसका तो जवाब मिलेगा ही। और जो जवाब दिया गया है वो करारा जवाब है, क्योंकि एक और मसला इसमें फंसता हुआ नजर आता है। वो ये नजर आता है कि टीएमसी या फिर कोई भी इस तरह की जो पारिवारिक पार्टियां होती हैं, चाहे आप अखिलेश यादव की पार्टी ले लें, मायावती की पार्टी ले लें, आरजेडी ले लें, या फिर शिवसेना ले लें, डीएमके ले लें, जहां एक परिवार की पार्टी होती है उसमें कोई दूसरे का चेहरा दिखाया नहीं जाता। तो आपने क्या किया, वहां तो सिर्फ ममता की तस्वीर लगेगी, ममता अभिषेक बनर्जी, उसके अलावा किसी की तस्वीर तो वहां सामने लग ही नहीं सकती, कोई हिम्मत भी नहीं करेगा अपने पोस्टर को लगा देना मेन कैंपेन में। आपने क्या किया कि एक ममता के खिलाफ आपने नौ नौ तस्वीरें आपने लगा दी। अब ये देखिए, जो नौ लीडर्स होंगी जिनकी जिनकी तस्वीरें आई हैं, वो कैसा फील कर रही होंगी। बहुत सारे जो लीडर्स होंगे कांग्रेस, Trinamool Congress की जो महिला लीडर्स होंगी, उनको लग रहा हो, आपने कभी देखा मुनमुन सेन एमपी रही, अभी बहुत सारी फिल्म एक्ट्रेसेस वगैरह भी उसमें टीएमसी की एमपीज हैं। आप टीएमसी के कैंपेन में उनकी तस्वीर देखेंगे नहीं, वो हो ही नहीं सकता, लग ही नहीं सकता। ये इस तरह की पार्टियों की प्रॉब्लम है। राहुल गांधी का चेहरा चमकेगा, अखिलेश यादव का चेहरा चमकेगा, लालू यादव के बेटे का चेहरा चमकेगा, कोई दूसरे लीडर का, की तस्वीर नहीं आ सकती। लेकिन इसलिए आपने, जिसे कह सकते कि न सिर्फ आपने MamataBanerjee के कैंपेन को जवाब दिया, बल्कि आपने नहले के ऊपर दहला ठोक दिया। अब इसमें टीएमसी बिलबिला रही होगी कि अब इसका क्या जवाब दिया जाए। तो अब तो बुआ बुआ ही चलेगा इस चुनाव के अंदर कि बंगाल की बेटी तो अब खई, वो गई काम से।
अब वो चला गया पीछे वो नैरेटिव, अब सारे लोग बोलेंगे बुआ आ गई, बुआ आ गई। जैसे मायावती को लोग कहते हैं ना मैं बुआ, क्यों? वो कह दिए कि बहन जैसी है मुलायम सिंह यादव, तो वो बुआ हो गई, तो बुआ तो बुआ, एक बार उसने कह दिया तो मायावती बुआ हो गई तो हो गई। तो यही खेल जो है वो बीजेपी ने कर दिया है। अब Trinamool Congress अब उसका जवाब ढूंढते रहे। अब देखना पड़ेगा कि भाई प्रशांत किशोर किस तरीके से इस प्रहार का जवाब देते हैं। और यही चुनाव की ब्यूटी है कि अटैक के ऊपर काउंटर अटैक, फिर उसके ऊपर काउंटर अटैक, तो दोनों तरफ से ये चल रहा है। तो ये मुझे लग रहा है कि बीजेपी ने उस तमाम जो नैरेटिव लेकर के टीएमसी प्रचार प्रसार के लिए आगे आती है और हर बार उसका करारा जवाब बीजेपी देने में अब तक कामयाब रही है।
डॉक्टर साहब, टीएमसी महासचिव पार्थ चटर्जी ने भी कुछ समय पहले ये कहा था कि बंगाल को बाहरी नहीं चाहिए, इसलिए MamataBanerjee को ही यहाँ पर कुर्सी पर बने रहना चाहिए। लेकिन जिस तरीके से बीजेपी ने नहले पर दहला मार दिया है तो इससे क्या होगा?
देखिए, ये जो आउटसाइडर की जो बात है वो तो उसी समय खत्म हो गई थी कि जब अमित शाह ने अपने रैली के दौरान, अपने इंटरव्यूज के दौरान क्लियर टर्म्स में कहा था कि ये जो कैंपेन चल रहा है कि भाई ममता आउटसाइडर और वर्सेस इनसाइडर, तो उन्होंने साफ साफ कह दिया था कि बंगाल का अगला जो मुख्यमंत्री होगा वो धरती पुत्र ही होगा, बंगाल का होगा और वो भारतीय जनता पार्टी का होगा।
जी।
जब वो ये बात कह रहे हैं तो इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि वो कैंपेन तो खत्म हो ही गया। तो जब खत्म हो गया वो कैंपेन, तो आपने महिलाओं को लुभाने के लिए आपने ये तस्वीर निकाल दी कि बंगला को तो वहां की बेटी ही चाहिए, बंगाल में बंगाल की बेटी ही चाहिए। अब इसका जवाब अब इस, इस तरह से दिया गया है। तो ये पूरा का पूरा जो है वो चुनाव में यही होता है। जो पार्टी इस तरह के नैरेटिव्स को सेट करने में कामयाब हो जाती है वही पार्टी जीत पाती है। अब तक जो देखा जा रहा है MamataBanerjee का हर दांव जो है वो वो फेल हो रहा है। चुनाव के नैरेटिव को MamataBanerjee अभी तक सेट नहीं कर पा रही है, उस पोजीशन में नहीं आई है। MamataBanerjee अभी सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के अटैक का सिर्फ जवाब दे रही है। मतलब ये कि चुनाव का एजेंडा भारतीय जनता पार्टी सेट कर रही है और MamataBanerjee पीछे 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 घूमते हुए उसका जवाब दे रही है। अब इलेक्शन की घोषणा हो गई है। अगर अब भी MamataBanerjee का जो कैंपेन है वो पेस नहीं पकड़ता है, वो नैरेटिव सेट नहीं कर पाती है, तो इस चुनाव में बहुत भारी नुकसान उनको हो जाएगा।
जी डॉक्टर साहब, और शिवराज सिंह चौहान भी परिवर्तन यात्रा में शामिल होंगे, तो उससे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा बंगाल के चुनावों पर?
देखिए, अभी जो खबर आई है कि सिर्फ शिवराज सिंह चौहान ही नहीं, 22 नए लीडर्स को बाकायदा अलग-अलग इलाकों में भेजा जा रहा है। जैसे पहले 7 अलग-अलग रीजन्स में बड़े-बड़े लीडर्स को लगाया गया था, वहाँ इंचार्ज बनाया गया था। अब 22 लीडर्स को चुना गया है देश भर से और उनकी जिम्मेदारी दी गई है कुछ अलग-अलग इलाकों में। अब इसकी घोषणा होगी। अब आप देखिए जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने बंगाल चुनाव को एक ईगो का सवाल बना लिया है और जिस तरीके से बंगाल के ऊपर पूरी ताकत झोंक दी है, लोग केरल के बारे में बात ही नहीं कर रहे, लोग तमिलनाडु के बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं। बंगाल के बगल में असम है, उसकी वहां क्या इलेक्शन में होगा उसके बारे में भी कोई चर्चा नहीं है, जबकि वहां पहली बार पिछली बार जो है बीजेपी जीती थी और सरकार बनाने में कामयाब हुई थी। अब वहां पे कांग्रेस पार्टी के सामने कोई ऑप्शन नजर नहीं आ रहा, वहां पे बुरी तरीके से वो लोग पिछड़े हुए हैं, तो भारतीय जनता पार्टी वहां जीतेगी। इस तरह के सर्वे रिपोर्ट्स भी आ रहे हैं, सारा चीज हो रहा है, लेकिन उसका नेशनल इंपॉर्टेंस बिल्कुल कम सा हो गया है। तो भारतीय जनता पार्टी एक काम करने में तो कामयाब रही है कि बंगाल की जनता को यह बताने में वो सफल रही है कि वो बंगाल को कितना ज्यादा अहम, उसको कहते हैं महत्व दे रही है, और उसके लिए देश भर से जो लीडर्स हैं, जिसको वो लोग टेलीविजन पे देखते होंगे, वो सब के सब उनके घर पे वोट मांगने के लिए आएंगे और इस तरह के कैंपेन का बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है। और मुझे लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस, जिस तरह से आप देखिए मिथुन चक्रवर्ती से मिलने चले गए संघ प्रमुख, पूरा संघ के कार्यकर्ता जो है वो लगे हुए हैं कैंपेन के लिए, तो ये एक बड़ा चैलेंज है, चुनौती है भारतीय जनता पार्टी के सामने। MamataBanerjee is a very strong candidate, very strong leader. Trinamool Congress को हिलाना उतना आसान काम नहीं है, लेकिन फिर भी कोशिश जो है वो बहुत ही ज़्यादा अब तक जो चल रहा है उसमें वो दिख रहा है कि ये सिर्फ न मेहनत ही कर पा रहे हैं, बल्कि वो मेहनत बाकायदा रंग भी दिखा रही है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो ममता के मंत्री फिरहाद हकीम को ये पता होना चाहिए था कि चाहे बंगाल की बेटी हो या फिर बंगाल की बुआ हो, अल्लाह दुआ तभी कबूल करते हैं जब पाक साफ रास्ते पर चला जाए, ना कि प्रदेश के अंदर दंगे करवाए जाएं। उनको ये पता होना चाहिए कि चुनाव जो जीतना होता है वो काम करने से जीते जाते हैं, ना कि मस्जिदों में नारेबाजी लगवाने से या मंदिरों में घंटियां बजाने से। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।